हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. मैं Santosh Pant, आपका दोस्त, आपको MedicalBilling एंड कोडिंग सिखा रहा हूँ यूट्यूब के माध्यम से। और आज हम अपने चैप्टर 41 पे आ गए हैं, जो कि है एक डिनाइल के ऊपर, CO-18 denial, duplicate के डिनाइल्स। तो जो हमारे दोस्त MedicalBilling के प्रोसेस में काम करते हैं, अकाउंट रिसीवेबल एआर में काम करते हैं, तो उनको ये डिनाइल्स बहुत आएंगे। तो जो लोग हमारे एक्सपीरियंस हैं उन्हें तो पता है कैसे सॉल्व करना है, बट जो लोग हमारे दोस्त नए नए इस एआर प्रोसेस में आए हैं या इस प्रोसेस को सीख रहे हैं, अभी कहीं ट्राई कर रहे हैं ज्वाइन करने के लिए, तो उनको मैं बताना चाहूँगा कि हम डुप्लीकेट के डिनाइल कैसे सॉल्व करते हैं, क्योंकि ये मोस्ट कॉमन डिनाइल्स हैं हमारे प्रोसेस में। तो चलिए जानते हैं आज इस डिनाइल के बारे में। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर लीजिएगा, और अगर आपको फ़ायदा हो रहा है, कुछ भी नॉलेज मिल रही है मेरे चैनल से, तो जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलते हैं हम अपने चैप्टर की तरफ। Okay, duplicate denials. When a claim is filed or received by the insurance more than once, then insurance company deny the claim for duplicate. इसका मतलब यही है कि अगर इंश्योरेंस कंपनी को क्लेम एक से ज़्यादा बार मिल गया है, एक ही क्लेम, या हमने उसे एक से ज़्यादा बार फाइल किया है, तो क्या होगा कि हमारा क्लेम डिनाई हो जाएगा। जो भी हम सेकंड टाइम, जो सेकंड थर्ड फोर्थ जो भी टाइम हम फाइल करेंगे, वो क्लेम डिनाई हो जाएगा, यह कहकर कि आपने ये क्लेम डुप्लीकेट फाइल कर दिया है। क्योंकि जैसे ही हम क्लेम फाइल करते हैं, इंश्योरेंस कंपनी के रिकॉर्ड्स में वो क्लेम कैप्चर हो जाता है, वह उसकी CPT code, dollar billed amount, provider, date of service सबसे मैच करते हैं और उसको एक रिकॉर्ड सेव कर लेते हैं। तो अगर हम सेम इंफॉर्मेशन दोबारा फाइल करते हैं तो इंश्योरेंस कंपनी कहती है कि ये डुप्लीकेट है। तो इसके पीछे मेन रीजन तो यही होता है। तो ये काफ़ी सारे डिफरेंट सिनारियोज हो सकते हैं, किस केस में इंश्योरेंस कंपनी को दोबारा फाइल किया है वह हम आगे जानेंगे। This is the most frequent denial in the AR process. सबसे ज़्यादा जो डिनायल हमारे आते हैं डिनायल्स में जब हम एआर में काम करते हैं, CO-18 ही शायद सबसे ज़्यादा आते हैं, then CO-16 भी आता है, इसके बारे में आपको हम एक वीडियो बनाएंगे आगे जाकर। तो ये बहुत ही फ्रीक्वेंट डिनायल है, बहुत ज़्यादा आता है। The denial code issued by the insurance company is CO-18, ये हम सब लोग जानते हैं। CO-18 या 18 आएगा, या OA18 भी आ सकता है, या PR18 भी आ सकता है। इंश्योरेंस कंपनी आगे कुछ भी लगा सकती है, यूजुअली CO ही आता है, contractual obligation 18। There could be several reasons behind this denial which can be corrected by looking at the actual reason. Okay, तो डिनाइल तो CO-18 आएगा, बट सिनारियोज डिफरेंट डिफरेंट हो सकते हैं, तो आपको सिनारियोज के अकॉर्डिंग ही क्लेम को ठीक करना है। आप, आप रैंडमली हर बार एक ही एक्शन लेकर सभी क्लेम CO-18 को सॉल्व नहीं कर सकते हैं। तो हमारे जो इनिशियली जो प्रोसेस में दोस्त काम करते हैं वो समझते हैं CO-18 है, ओके, तो एक ही स्टेप करना है हमें कि ये क्लेम हमने एक से ज़्यादा बार फाइल कर दिया है तो हम ओरिजिनल क्लेम का स्टेटस लेंगे। बट इसके अलावा भी काफ़ी सारे क्लेम के सिनारियोस आ सकते हैं जो कि मैं आपको आज डिटेल में बताता हूँ।
ओके, तो जो सबसे कॉमन सिनारियो होता है वह होता है जब हमने एक ही क्लेम को मल्टीपल टाइम फाइल कर दिया है। सेम क्लेम और service submitted to the insurance company more than once but the service performed only once. That means कि एक सर्विस कोड हुई है, हम एग्जांपल के लिए हम सीपीटी कोड ले लेते हैं 99213। अब 99213 एक ही बार बिल होता है एक दिन में एक डॉक्टर के द्वारा। अगर वह क्लेम एक बार आपने फाइल कर दिया आज, अब वो आपको क्लियरिंग हाउस में जाएगा, 24 घंटे से लेके 48 घंटे में इंश्योरेंस कंपनी में मिलेगा और वो रिसीव हो जाएगा। लेकिन अगर अब वो क्लेम अभी क्लियरिंग हाउस में ही है या अभी पेयर को मिला है, पेयर उसको इनिशियलाइज कर रहा है, उसको रिव्यू कर रहा है, सडनली पीछे से कोई एक क्लेम और रिफाइल कर देता है, तो क्या होगा, क्लियरिंग हाउस के थ्रू जाएगा वो क्लियरिंग हाउस में, then payer के पास भी जाएगा वो क्लेम, और वो क्लेम दो क्लेम हो जाएगा इंश्योरेंस कंपनी के फाइल में, जो कि है एक्चुअल में एक ही क्लेम। तो इंश्योरेंस कंपनी उसी समय डिनाई नहीं करता क्योंकि वो इन प्रोसेस में है पहला क्लेम, तो वो सेकेंडरी क्लेम को भी इन प्रोसेस में ले लेता है, जो सेकंड टाइम हम जो फाइल करते हैं। तो जब क्लेम प्रोसेस होते हैं तो उसमें से एक क्लेम पे हो जाता है आपका या प्रोसेस हो जाता है, दूसरा क्लेम आपका CO-18 से डिनाई हो जाता है। तो मोस्ट कॉमन केसेस में यही होता है कि एक क्लेम ऑलरेडी होता है इंश्योरेंस कंपनी के फाइल में और दूसरा क्लेम एक्सीडेंटली या इंटेंशनली अनइंटेंशनली फाइल हो जाता है। तो एक क्लेम ओरिजिनल होता है और बाकी सभी क्लेम्स, अगर आप उस क्लेम को एक बार, दो से ज़्यादा बार, दो तीन चार बार करेंगे, सभी क्लेम डुप्लीकेट के लिए डिनाइल हो जाएंगे। तो इसका सॉल्यूशन यही है कि आपने ओरिजिनल क्लेम का स्टेटस कंफर्म करना है। तो जब आप कॉल कर रहे हैं इंश्योरेंस कंपनी को या आप क्लेम स्टेटस फाइल कर रहे हैं, वेबसाइट पे कर रहे हैं, तो आपको मल्टीपल क्लेम्स लाइन दिखेंगी कि आपको सबसे पहले रिसीव कब हुआ है क्लेम, वो सबसे टॉप में होगा या सबसे ऊपर होगा, उसके बाद बाकी क्लेम्स होंगे। तो जो सबसे पहले रिसीव हुआ होगा वो क्लेम प्रोसेस हुआ होगा, या तो वो पेमेंट के लिए होगा या डिनाइल के होगा। तो डिनाइल होगा तो आप डिनाइल के अकॉर्डिंगली उसको सॉल्व करेंगे, अगर पेमेंट का होगा तो पेमेंट की इन्फॉर्मेशन ले लेंगे। उसके अलावा जो भी क्लेम होगा वो क्लेम्स डिनाइल हो गए होंगे डुप्लीकेट के लिए। अगर आप कॉल पे अगर आप इंश्योरेंस से बात कर रहे हैं तो रैप आपको बोलेगी जो आपका ये वाला क्लेम है ओरिजिनल डिनाई है, वो करेंगे this claim is denied for the duplicate, then you need to ask for the to the insurance company कि ये जो ओरिजिनल क्लेम है उसका क्या स्टेटस है। Then वो जो रैप होगी वो आपको ओरिजिनल क्लेम से बताएगा, वही आपने अपने नोट्स में डालना है या वही आपका एक्चुअल फॉलो अप है। तो सबसे कॉमन तो यही होता है कि जब हम देखते हैं कि एक ही क्लेम है, मल्टीपल टाइम फाइल हुआ है, क्लेम की आप हिस्ट्री में सिस्टम में आप जो काम करें वहां पे भी आपको दिख जाएगा ये क्लेम कितनी बार फाइल हुआ है, दिखा देता है कि अगर आपने एक बार फर्स्ट को फाइल किया, then fifth को दोबारा फाइल किया, सिक्स्थ को दोबारा फाइल किया, तो यूजुअली इंश्योरेंस कंपनी आपको लेटेस्ट क्लेम स्टेटस बताती है, लेकिन आपने उस केस में ओरिजिनल क्लेम स्टेटस कंफर्म करना है कि जब पहली बार आपको क्लेम मिला था तो आपने उसको कैसे प्रोसेस किया, तो वही आपका फॉलोअप होगा। तो सबसे मेन तो यही हो गया।
Then एक सिनेरियो और है जिसमें है if the same service perform more than once by the same provider. Okay, तो अगर एक ही सर्विस को डॉक्टर ने एक से ज्यादा बार परफॉर्म किया है तो उस केस में भी हो सकता है अगर आपने अलग-अलग क्लेम में उसे बिल किया है तो हो सकता है, या एक क्लेम में भी आपने दो लाइंस बिल की है सेम सीपीटी कोड के, तो हो सकता है सेकंड लाइन को आपकी इंश्योरेंस कंपनी डिनाई कर दे, बोल के डुप्लीकेट है। जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, एक हमारा कोड है, अब वो डर्मेटोलॉजी में यूज होता है 17261। उस कोड के अंदर आपका स्किन में से लीजन जो होते हैं, प्री कैंसर लीजन होते हैं, डॉक्टर उसको रिमूव करता है, एक्सरसाइज करता है। लेकिन अब एक बॉडी पार्ट का एक कोड है 17261, तो अगर ये <clears throat> CPT code perform हो रहा है पेशेंट के एक हाथ पे हो रहा है, राइट हैंड पे हो रहा है, बट उसके जो लीजन्स हैं, जो उसके बिनाइन लीजन्स है या मलिग्नेंट लीजन्स है, अगर एक से ज्यादा है, तीन है, ठीक है, तो इंश्योरेंस कंपनी को हम 17261, then एक और 17261, then एक और 17261, 3 17261 सीपीटी कोड बिल करेंगे। तो अगर ये तीनों कोड जब हम एक ही क्लेम में फाइल करेंगे तो इंश्योरेंस कंपनी देखेगी तीनों कोड सेम है, पहले क्लेम सर्विस को पे कर देगी, बाकी दो को डिनाई कर देगी, यह कहकर कि दोनों लाइनें डुप्लीकेट। तो बट इंश्योरेंस कंपनी को ये नहीं पता कि हमने एक ही बॉडी पार्ट पे तीन एक्सीजन को रिमूव किया है जो अलग-अलग है। इसके लिए हमको मॉडिफायर से डिफाइन करना होता है। जैसे कि इस पर्टिकुलर केस में हम मैं पहले 17261 को तो मैं बिना मॉडिफायर के जाने दूंगा, सेकंड 17261 में मैं 76 मॉडिफायर लगाऊंगा, रिपीट प्रोसीजर। Then एक और जो 1726 में लगाऊंगा उसमें 76 मॉडिफायर लगाऊंगा, रिपीट प्रोसीजर। तो इससे इंश्योरेंस कंपनी को पता चल जाएगा ओके आपने एक ही सर्विस को बार-बार रिपीट किया है, तो इसीलिए मॉडिफायर का यूज होता है। तो कई केसेस में आपके पास ऐसे सिनारियो भी आएंगे जहाँ पे सेम सीपीटी कोड दो बार आपने ये तीन बार या उससे ज्यादा बार बिल किया होगा और बाकी लाइन डुप्लीकेट के लिए डिनाई हो जाएगी। तो उस केस में आपको मॉडिफायर यूज करने हैं according to the notes, according to आपके जो मेडिकल रिकॉर्ड कह रहे हैं उसके अकॉर्डिंग नोट आपका मॉडिफायर जाए। हो सकता है कि कोई प्रोसीजर राइट और लेफ्ट हैंड का हो, तो उस केस में आप ये 76 मॉडिफायर नहीं लगा सकते। उस केस में आपको आरटी राइट के लिए और एलटी लेफ्ट के लिए लगाना होगा। तो उस केस में आपको मॉडिफायर लगा के इसको सॉल्व करना होगा। तो इसका सॉल्यूशन होगा use the appropriate modifier for the second claim और the line, for example RT, LT और 76 मॉडिफायर। इसके अलावा भी कुछ मॉडिफायर और भी यूज हो सकते हैं। तो ये भी बहुत कॉमन सिनारियो, ऐसे सिनारियो हमारा एआर में आते हैं जब सेम सीपीटी कोड बार बार बिल होता है तो हमको लगाना होता है, या 51 मॉडिफायर भी कई केसेस में यूज होता है। तो ये आप जैसे जैसे आप करेंगे काम आपको समझ में आता रहेगा। ओके, नेक्स्ट देख लेते हैं। अगला सिनारियो है if claim has been corrected but it is been resubmitted without indicating as corrected claim.
ओके, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ये बहुत हमारे दोस्त मिस्टेक करते हैं हमारे प्रोसेस में। आपके पास एक क्लेम डिनाई हो गया है, that means कि मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, एक पर्टिकुलर कोई भी क्लेम है वो डिनाई हो गया कि आपने डायग्नोसिस कोड गलत लगाए हैं या कंपैटिबल नहीं लगाए हैं या कोई मॉडिफायर आपने मिस किया है, तो उस केस में क्या होगा, इंश्योरेंस कंपनी एक्सेप्ट करेगी, एक्सपेक्ट करेगी कि आप अब क्लेम को करेक्ट करेंगे। तो आप क्लेम में डायग्नोसिस कोड चेंज कर देते हैं, मॉडिफायर चेंज कर देते हैं, उसके बाद आपको यह claim corrected as a corrected claim भेजना है। अगर आप करेक्टेड क्लेम भेजेंगे तो इंश्योरेंस कंपनी प्रीवियस क्लेम से जो आपने इनिशियली भेजा था उसको कंपेयर करेगी करेक्टेड क्लेम से, क्योंकि आप जब क्लेम करेक्टेड करेंगे तो आप Resubmission कोड डालेंगे उसके अंदर सेवन और ओरिजिनल क्लेम, जिस क्लेम को आप करेक्ट कर रहे हैं उसका क्लेम नंबर, उसका आईसीएन नंबर मेंशन करेंगे उस क्लेम में, जिससे कंपेयर करके इंश्योरेंस कंपनी प्रीवियस क्लेम को कंपेयर करेगी, पिछले में क्या कमी थी, इस वाला क्लेम जो आया है करेक्टेड इसमें क्या चेंजेस है, उसके बेसिस पे प्रोसेस करेगी। लेकिन अगर आपने ये स्टेप्स नहीं लिए हैं और आपने एक क्लेम को करेक्ट किया है लेकिन उसमें करेक्टेड क्लेम ही चूज नहीं किया आपने, तो आपका क्लेम डुप्लीकेट के लिए डिनाई हो जाएगा, क्योंकि इंश्योरेंस कंपनी ये समझ नहीं पाएगी कि आप ये क्लेम करेक्ट करके भेज रहे हैं, चाहे आपके क्लेम के अंदर चेंजेस हो मॉडिफायर के, डायग्नोसिस के, लेकिन अगर आपने अपने Resubmission कोड चेंज नहीं किया तो वो आपका क्लेम डुप्लीकेट के लिए डिनाई हो जाएगा। सोल्यूशन मैं आपको यही है कि the claim need to be sent with resubmission code seven and original claim number to get processed correctly. तो इसके लिए मैंने आपके लिए एक अलग से वीडियो बनाया था कि क्लेम्स करेक्शन के Resubmission कोड क्या होते हैं, करेक्टेड में कब लगता है, वॉइड में कब लगता है, न्यू क्लेम का क्या होता है। मैं आपका इस वीडियो के लिंक में उस वीडियो का एक डिस्क्रिप्शन डाल दूंगा, जिससे कि आपको इसके बारे में पूरा क्लैरिटी हो जाए कि Resubmission कोड कैसे यूज करते हैं जब हम क्लेम को करेक्ट करते हैं। तो इसका सॉल्यूशन यही है कि अगर आपका क्लेम डिनाई हो गया तो अगर आपने देखना है कि ये क्लेम फ्रेश क्लेम है या करेक्टेड क्लेम है, अगर करेक्टेड है तो Resubmission कोड और ICN number, original claim number use किया गया है कि नहीं गया है। अगर नहीं किया है तो आप दोबारा भी अगर Resubmission कोड सेवन लगा के ओरिजिनल क्लेम नंबर डालेंगे तो क्लेम आपका प्रोसेस हो जाएगा करेक्शन के साथ। ओके, एक सिनारियो है if a claim bill twice but originally performed only once. Okay, तो ऐसा भी हो सकता है कई बार हमारे बिलर मिस्टेक कर देते हैं कि क्लेम एक ही बार सर्विस परफॉर्म हुई है, कि मान के चलिए कि रेडियोलॉजी सर्विस हुई है, चेस्ट एक्सरे हुआ है, तो आपने एक बार बिल किया है, then किसी ने गलती से देखा नहीं रिकॉर्ड को या एक बार दोबारा चेस्ट एक्सरे बिल कर दिया सेम सीपीटी कोड, तो उस केस में क्या होगा, सर्विस तो आपने एक ही बार परफॉर्म किया है ना, अगर आपके पास डॉक्यूमेंटेशन एक ही सर्विस की है कि एक ही बार हुई है और वो बॉडी पार्ट भी सिंगल है, आपके पास नोट्स भी एक है और बिलर्स की मिस्टेक है या मिस्टेकनली हो गया है, उस केस में आप सेकंड क्लेम को आप पे नहीं करवा सकते हैं। सॉल्यूशन यही है कि आप बिलिंग टीम से कंफर्म कीजिए और उस क्लेम को वॉइड या राइट ऑफ एडजस्ट जैसा भी आपका प्रोटोकॉल है उसके अकॉर्डिंगली आपको उस क्लेम को सॉल्व करना होगा। उस केस में आप कभी भी पे नहीं करवा सकते हैं, करवाना भी नहीं चाहिए। हो सकता है गलती से भी पे हो जाए, अगर गलती से भी पे हो जाता है तो उस केस में आपको उसका रिफंड भेज देना चाहिए यार करेक्टेड क्लेम करके कि ये हमने गलती से बिल कर दिया है। तो ऐसे भी काफ़ी क्लेम आते हैं। तो जब आपके पास डुप्लीकेट का डिनाइल आएगा तो आपने इन चारों सिनेरियो से उसको मैच करना है कि क्या ये क्लेम एक्चुअल में है डुप्लीकेट किस रीजन से है, क्या ये करेक्टेड क्लेम है, ये एक डबल डबल सर्विस है, या लाइन आइटम हमने बढ़ा के बिल की है, या गलती से बिल हो गया है। ये सब चेक करने के बाद ही आप एक्शन ले सकते हैं, इससे पहले एक्शन ले सकते हैं। आप हर किसी क्लेम में Resubmission कोड सेवन लगा के नहीं बिल कर सकते हैं, हर में 76 मॉडिफायर लगा के आप बिल नहीं कर सकते हैं। सिनारियोज आपको देखने होंगे, उसी के अकॉर्डिंगली आपका क्लेम करेक्ट होगा। इसके अलावा एक और हमारे पास डिनाइल का केस आता है CO-18 में, जिसमें हमने सब कुछ ठीक होता है, एक ही बार परफॉर्म सर्विस हुई है, हमने बिल भी एक ही बार किया है, हमारा सिस्टम बता रहा है एक ही बार क्लेम फाइल हुआ है, फ्रेश क्लेम है, वो करेक्टेड क्लेम भी नहीं है, उसके बावजूद भी CO-18 denial आ गया है। तो उस केस में आपने पेयर से बात करनी होगी इंश्योरेंस कंपनी के रेप से कि ये क्लेम तो हमने फर्स्ट टाइम बिल किया है तो CO-18 denial क्यों आया है। तो कई केसेस में ये गलती से भी आता है, उस क्लेम में, उस केस में हमको इंश्योरेंस कंपनी से वो सिंपली वो क्लेम रीप्रोसेस कराना होता है। अगर आप उसे कॉल करेंगे, बोलेंगे कि भाई डिनाइल क्या है, स्टेटस क्या है, वो बताएंगे CO-18 duplicate denial. तो आपसे पूछेंगे what is the status of the original claim, then वो चेक करेंगे ओरिजिनल क्लेम का स्टेटस क्या है, उनको नहीं मिलेगा, then वो कहेंगे okay it is our mistake, the claim accidentally denied by duplicate and we are getting it processed. वो आपको रीप्रोसेस के लिए उस क्लेम को ले लेंगे और जब भी रीप्रोसेस होगा उसका ओरिजिनल पेमेंट या डिनाइल जो भी होगा वो सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा। तो एक सिनेरियो ये भी आता है, बहुत रियर होता है बट कंसिडर करना पड़ेगा हमें, ऐसा आ सकता है। तो दोस्तों आज के लिए बहुत ही अच्छा और इम्पोर्टेंट चैप्टर था, बहुत कॉमन डिनाइल सॉल्व करने का चैप्टर था। आप लोग को होप ये पसंद आएगा, आप इसको यूज़ करेंगे अपने प्रोसेस में, और आशा करता हूँ आप चैनल में मेरे साथ बने रहेंगे और सब्सक्राइब कीजिए अपने दोस्तों के साथ और देखते रहिए मेरे साथ मेरा चैनल। मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। Thank you दोस्तों।